Hello everyone, so welcome to ixamBee. ixamBee पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है रवि और जैसा कि आप थंबनेल से देख ही सकते हो कि ये जो बेसिकली वीडियो है हमारी, इसमें हम लोग जो जीके, जीएस या फिर आप जीए कह लो, ठीक है, ssc के एग्जाम में बेसिकली जीए लिखा होता है तो जीए कह लो, ठीक है, इसको एक और ऑब्लिक लगा के जीए लिख देते हैं, ठीक है। तो उस पर जो जो क्वेश्चंस आते हैं, जिस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, उनको हम आज से स्टार्ट करने वाले हैं। मॉक टेस्ट वन का नाम है, इसमें 25 एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे हम लोग, ठीक है। सिर्फ ना सिर्फ हम 25 एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे बल्कि उसके साथ जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, रिलेटिव इन्फॉर्मेशन है, उसको भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। मिक्स क्वेश्चन होंगे जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स जिसके भी क्वेश्चन होते हैं इंक्लूडिंग Current Affairs, उसको हम साथ में डिस्कस करते चलेंगे। जहां पर हमारा मेन फोकस होगा एनटीपीसी एग्जाम को लेकर, रेलवे का जो एग्जाम आने वाला है, इसका एग्जाम मतलब इसकी अगर हम नोटिफिकेशन की बात करें तो जुलाई में शेड्यूल है। rpf की भी नियर अराउंड है, ठीक है। बाकी जो हमारे कांस्टेबल वगैरह की है, सीपीओ वगैरह की है, उसके तो एग्जाम भी लगे हुए हैं मई में, ठीक है। selection post के भी इवन आठ या नौ मई से एग्जाम है, सात आठ मई के आसपास एग्जाम है, तो उसको मद्देनजर रखते हुए अब मॉक टेस्ट वन यहाँ पर डाल रहे हैं। जिस तरह से आपके कमेंट होंगे, जिस तरह से आपका बेसिकली सपोर्ट होगा, उसके आधार पर हम आगे बढ़ते चलेंगे। बट स्टार्ट करने से पहले, जैसे कि ऑल टाइम फेवरेट सुकरात ने बोली है कुछ चीज़ें, जैसे यहाँ पर लिखा है falling down is not a failure, failure comes when you stay where you have fallen, ठीक है। तो हम एग्जाम देते हैं, एग्जाम में बैठते हैं, कई बार प्री मतलब ssc दे रहे हैं तो उनका प्री ही नहीं क्वालिफाई हो पाता है, या कोई और एग्जाम दे रहे होते हैं तो फाइनल मेरिट से बाहर हो जाते हैं, बहुत बार ऐसा होता रहता है, ठीक है। तो हम उस चीज़ को फेल्योर नहीं मान सकते, ठीक है, that is not actually failure, ठीक है। आ, उसको हम फेल्योर नहीं कहते हैं। फेल्योर तब हो जाती है जब हम फाइनली ये मान लेते हैं कि अब जो कुछ भी हम कर रहे हैं या जो भी चीज़ें हैं यहाँ से हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं, ठीक है। हम मान लेते हैं और हम वहीं रुक जाते हैं। तो जब हम प्रयास करना बंद कर देते हैं, जब हम अपना एफर्ट डालना बंद कर देते हैं, वो होती है हमारी फाइनल फेल्योर। तो ये याद रखो भाई, कोशिश करते रहना, एग्जाम एक नहीं, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, एग्जाम निकलेगा, बस तैयारी लगातार करते रहो। यहाँ पर थाउजेंड एमसीक्यूज लिखे हैं, इसका मतलब हम यहाँ पर हज़ार एमसीक्यूज को करेंगे, जिसका आज से हम स्टार्ट करेंगे। अगर आपके व्यूज़ मतलब आपने अच्छा सपोर्ट दिया, व्यूज़ ठीक ठाक आ गए, ठीक है, तो हम फिर डे मतलब डे टू डे रोज करने लगेंगे, हो सकता है लाइव भी करने लगे, बट ये सब डिपेंड करता है आप लोगों के ऊपर, ठीक है। और ये इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर थंबनेल पे लिख दिया गया है कि केवल एनटीपीसी वगैरह के लिए है तो सिर्फ आप लोगों को पढ़ना है, भाई ये सभी लोगों के लिए है जहां पर भी जनरल अवेयरनेस या फिर जनरल स्टडीज आती है, ठीक है। आप अगर बोलोगे तो मैं क्वेश्चन का लेवल भी बढ़ा दूंगा, ठीक है। तो ये बात थी, चलो स्टार्ट करते हैं। चलो भाई क्वेश्चन नंबर पहला आप देखो, ठीक है। और ये सब ना Previous Year क्वेश्चन पेपर है, इसमें कुछ अलग नहीं है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा भाई, यहाँ पर क्या है कि बोला गया है जो In which water soluble vitamin found in various foods including liver, milk, egg, fish helps to keep your body blood nerve cells healthy. मतलब ये बोला गया है कि भाई कौन सा विटामिन जो है इनमें पाया जाता है, यकृत, दूध, अंडे और मछली में, जिससे जो हमारी बॉडी को हेल्दी वगैरह रखने की कोशिश मतलब वो करता है, ठीक है, सहयोग करता है। अब इसमें देखो, अगर आपको नॉर्मल सी चीज पता है, दो टाइप्स के विटामिन होते हैं। विटामिन में मतलब पहला विटामिन, अगर पहली बात तो विटामिन जो वर्ड है वो लैटिन वर्ड से बना हुआ है, वाइट विटा प्लस एमिन, ठीक है, वाइटा प्लस एमिन। वाइटा का मतलब क्या होता है भाई, एमिन का मतलब क्या होता है, तो एमिन मीन्स होता है नाइट्रोजन, वाइटा मीन्स होता है लाइफ, ठीक है, ये दो मतलब होते हैं। खैर आ जाते हैं हम विटामिन्स पे। तो विटामिन्स जो होते हैं दो टाइप के होते हैं, ब्रॉडली क्लासिफाइड किया गया है। एक जो वाटर सॉल्यूबल होते हैं, दूसरे जो वाटर सॉल्यूबल नहीं होते बल्कि फैट सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है। तो अगर हम लिखते हैं विटामिन्स को, ठीक है, विटामिन्स जो भी आप बोलते हो भाई, तो एक होते हैं हमारे वाटर सॉल्यूबल यानी जल में घुलनशील, जिसको पानी में डिजोल्व हो जाते हैं, ठीक है, वाटर सॉल्यूबल। और एक होते हैं हमारे फैट सॉल्यूबल। तो कौन से फैट वाले होते हैं, कौन से वाटर वाले होते हैं, ठीक है, तो वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो दो vitamin B and C, vitamin B and C, ये दोनों के दोनों वाटर सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है। मतलब जब पालक वगैरह होती है, ठीक है, या ऐसी चीजें लाइक जैसे इसमें ही लिखा हुआ है, ठीक है, यकृत हो गया, मछली वगैरह हो गया, तो आप जब इनको काट देते हो, काट कर अगर आप धुलते हो तो बहुत सारे विटामिन जो विटामिन मतलब वाटर सॉल्यूबल हैं वो बहकर चले जाते हैं। लाइक जैसे कि विटामिन बी और सी, सब्जियों को अगर आप धुलकर खाते हो, मतलब काटने के बाद अगर धुलते हो, ठीक है, धुलकर काट रहे हो दैट इज ओके. अगर आप काटने के बाद सब्जियों को धुल रहे हो तो आप विटामिन बी और सी से हाथ धो लोगे, क्यों? क्योंकि ये वाटर के साथ क्या हो जाते हैं, बह जाते हैं, ठीक है। वहीं दूसरी तरफ पर कुछ कुछ विटामिन ऐसे होते हैं जो वाटर जो फैट सॉल्यूबल, तो कौन कौन से विटामिन के हो गया, ई हो गया, डी हो गया, ए हो गया, ठीक है। कीड़ा याद रख सकते हो आप, कीड़ा, ठीक है, कीड़ा जो है जब आप उसको फैट में डालोगे तो डिजोल्व हो जाएगा, तो इस तरह से याद रख सकते हो vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये सब क्या होते हैं, फैट सॉल्यूबल होते हैं। मतलब कोई भी ऐसी चीज जिसमें ये विटामिन पाए जाएंगे, ये वाले चार, ठीक है, के ई डी ए, अगर आप उनको तेल में ज्यादा तलोगे तो भी वो क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे। तो बहुत सारे डॉक्टर बोलते हैं कि इनको आप बॉईल करके खाओ, इनका जूस पियो, ठीक है, इनको ज्यादा फ्राई मत करो, तो वो इसीलिए बोलते हैं ताकि विटामिन क्या रहे, बचे रहे, ठीक है। याद रखना है हमारी जो बॉडी है, ठीक है, हमारी जो बॉडी है उसमें दो टाइप के विटामिन होते हैं, ठीक है, दो टाइप के जो विटामिन होते हैं वो हमारी बॉडी क्या करती है, बना सकती है, ठीक है। कौन कौन से विटामिन होते हैं, तो एक तो विटामिन डी होता है, ठीक है, विटामिन जो डी होता है वो हमारी बॉडी बना सकती है, और एक होता है विटामिन बी थ्री, ठीक है। ये दो विटामिन ऐसे हैं जो हमारी बॉडी क्या करती है, बनाती है, बना सकती है। बाकी के सारे विटामिन हम बाहर से क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं विद द हेल्प ऑफ सब्जी वगैरह एंड ऑल। क्वेश्चन पर अगर हम देखें तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या था कि इनमें से किसमें क्या होता है विटामिन, मतलब कौन सा वाला विटामिन पाया जाता है, ठीक है, जो इसमें हेल्प करता है, ऐसा था क्वेश्चन। तो अगर आप देखोगे तो पानी में घुलने वाले विटामिन इसमें दो हैं, एक तो विटामिन बी हो गया, एक विटामिन सी हो गया, दोनों के दोनों पानी में घुल सकते हैं, यानी ऑप्शन सी भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, बी ट्वेल्व भी हो सकता है।
बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन भी कहते हैं, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व का नाम क्या है, साइनोकोबालामिन। कई बार क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि इनमें से कौन से विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है। तो विटामिन बी ट्वेल्व है जिसमें कोबाल्ट क्या होता है, प्रेजेंट होता है। अब जल्दबाजी में बच्चे क्या कर देंगे, टिक कर देंगे सी पे, लेकिन विटामिन जो सी होता है वो दूध में नहीं होता है। तो अगर आप कॉमन सेंस का यूज करोगे, एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, आप देखोगे तो विटामिन सी जो कि दूध में नहीं हो सकता है, ठीक है, ये एक एसिड होता है। तो बस यहीं से आंसर आ जाएगा, विटामिन बी ट्वेल्व क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन टू यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुछ चलते हैं क्वेश्चन थोड़ा आगे चलने से पहले थोड़े नाम ही देख लो। विटामिन ए को रेटिनॉल कहते हैं, ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस वगैरह इससे होती है, हम सबको पता ही है। विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल कहते हैं, ठीक है, जो रिकेट्स वगैरह हो गया वो होती है। विटामिन ई जो होती है टोकोफेरॉल कहते हैं इसको, और इससे नपुंसक नपुंसकता आती है, मतलब शारीरिक कमजोरी वगैरह आप कह सकते हो। जननांग जो होते हैं, ठीक है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होते हैं उनमें कमजोरी वगैरह आती है। और तो और जो विटामिन ई होता है उसकी कैप्सूल्स बहुत से आप कह सकते हो महिलाएँ और पुरुष क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं। क्यों? क्योंकि इसे विटामिन ऑफ ब्यूटी बोला जाता है, ठीक है, खूबसूरती का विटामिन होता है। अगर आपको लगता है जरा सा भी तो आप इसको कंज्यूम कर सकते हो, कुछ ऐसा नुकसान नहीं है, इसकी टैबलेट्स आती हैं। विटामिन के जो होता है फाइटोमेनाडाइन जो है, ठीक है, उसको कहते हैं। चलते हैं आगे। विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड, जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर दूध नहीं होगा, आप देख लेना पूरा, ठीक है। बाकी कॉलीफ्लावर जो होता है सब, सबसे अच्छा इसका सोर्स होता है, पाइनएप्पल हो गया, ब्रोकली, ब्रोकली बहुत अच्छा सोर्स माना गया है विटामिन सी के लिए, ठीक है। ब्रोकली ग्रीन ग्रीन जो गोभी आती है उसको कहते हैं। विटामिन बी वन थायमिन इसका नाम होता है, विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन। तो ये हो गए कुछ, चलते हैं आगे। और ये वाटर सॉल्यूबल है भाई, है ना, विटामिन बी और सी, ठीक है। बाकी विटामिन बी थ्री को क्या कहते हैं, विटामिन बी थ्री को नियासिन कहते हैं, विटामिन बी फाइव को पेंटाथोनिक एसिड कहते हैं, विटामिन बी सिक्स को पायराडॉक्सिन कहते हैं। और इसकी बीमारी याद रखनी है, anaemia is caused by vitamin B six. बहुत बार ssc में रिपीट हुआ क्वेश्चन है ये, ठीक है, कई बार पूछा गया है कि जो एनीमिया है वो कौन सी विटामिन की कमी से होता है, तो आप बोल सकते हो पायरिडॉक्सिन वो विटामिन है जिसकी कमी से क्या होता है, एनीमिया हो जाता है महिलाओं में, ठीक है। डर्मेटाइटिस या फिर एंटेराइटिस, ये होता है बायोटिन की कमी से, ठीक है, जो जिसको विटामिन बी सेवन भी कहते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर टू में यहाँ पर सेंसस के बारे में दे रखा है कि निम्नलिखित में से कौन से में जो लिटरेसी रेट है वो सबसे ज्यादा है, यूटीज यहाँ पर दे दी गई है, ठीक है। तो सेंसस देखो अभी नया सेंसस आया ही नहीं है, ठीक है, तो सेंसस तो एवरग्रीन क्वेश्चन है, इससे भाई क्वेश्चन हर बार आता है, ठीक है। एस चंद्रमौली, क्या नाम था उनका, एस करके कुछ नाम था, ठीक है, वही उस समय डायरेक्टर जनरल थे, ठीक है। चलो फिलहाल इसकी बात हम करें। सेंसस पर क्वेश्चन हर बार हर एग्जाम में लगभग एक दो एक दो आ जाते हैं, तो नॉर्मल सी चीजें हैं, जैसे कि सेंसस में आपको एक लिटरेसी रेट देख लेनी है, ठीक है, literacy rate of male female, और एक बार क्रोनोलॉजी में याद भी कर लो कहाँ पर ज्यादा है, ठीक है। तो लिटरेसी रेट तो आपको एटलीस्ट देखनी ही देखनी है। उसके अलावा क्या देखनी है, सेक्स रेशियो देखना है, ठीक है। सेक्स रेशियो भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है। और उसके अलावा क्या देखना है, that is child sex ratio, ठीक है। ये तीन चीजें तो देखनी है भाई, किसमें आपको अगर आप सेंसस को तैयार करने जा रहे हो, ठीक है। अपने स्टेट का देख लो, सबसे ज्यादा कहाँ पर है देख लो, सबसे कम कहाँ पर है ये देख लो, बस उससे सही काम चल जाएगा। तीन चीजें, लिटरेसी रेट, सेक्स रेशियो और चाइल्ड सेक्स रेशियो, ठीक है। डेंसिटी वगैरह छोड़ सकते हो, लेकिन अगर कर लोगे तो बहुत ही बेहतर होगा, ठीक है। ये वाले सेंसस पर अभी जो यूपी पुलिस का पेपर हुआ था वहां पर दो क्वेश्चन आए थे, मतलब एक क्वेश्चन आया था सॉरी, पूछा गया था जो सेंसस 2011 था वो कंडक्ट किया गया था कितने फेजेस में, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, दो फेज में कंडक्ट किया गया था, ठीक है, बस ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इस बार भी ऐसा ही होगा। चलो चलते हैं आगे, फिलहाल बात करते हैं यहाँ पर किस यूटी की जो लिटरेसी रेट थी सबसे ज्यादा है, ठीक है। तो यूटी में इसमें अगर आप देखोगे तो जो लक्षद्वीप और दमन एवं द्वीप है इसकी लिटरेसी रेट सबसे हाई है, ठीक है, इसकी लिटरेसी रेट सबसे हाई है, ठीक है। तो यही आपको इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, Lakshadweep and the Daman and Diu. चलते हैं आगे, ये देख लो, अगर हम स्टेट वाइज बात करें तो केरला फर्स्ट पर आ जाता है, ठीक है, कितने परसेंट लिटरेसी रेट के साथ, तो 94% लिटरेसी रेट के साथ। इंडिया की लिटरेसी रेट आपको याद रखनी है 74.04 इंडिया की लिटरेसी रेट है, ठीक है। मेल लिटरेसी रेट अगर हम बात करते हैं तो 82.14% है, और अगर फीमेल लिटरेसी की बात करते हैं तो 65.46 जो है फीमेल लिटरेसी रेट है, ठीक है। ये इंडिया वाली याद रख लेना भाई, literacy rate of India 74.04, female male की हो गई 82, 82.14 और फीमेल की हो गई आपकी 65.46, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर देखो दूसरे नंबर पर आ जाता है हमारा यूनियन टेरिटरी ऑफ लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की आप देख सकते हो 91.85 जो है इसकी क्या है लिटरेसी रेट है। उसके बाद छठवें नंबर पर आपको दिखेगा दमन एवं दीव। अंडमान एंड निकोबार भी पीछे नहीं है भाई, हमें ऐसा लगता है ना बहुत ही बैकवर्ड एरिया होगा ये, बट ऐसा नहीं है भाई, देख लो इनके नाम, ठीक है। अंडमान एंड निकोबार जो आइलैंड है वो कौन से नंबर पे है, सातवें नंबर पे है क्रोनोलॉजी वाइज, ठीक है। दिल्ली से इवन आगे है, ठीक है, दिल्ली से ज्यादा लिटरेसी रेट अच्छी है आपकी अंडमान एंड निकोबार में, समझो, ठीक है। सबसे लीस्ट, सबसे कम, सबसे पीछे अगर लिटरेसी रेट किसी की है दैट इज इन बिहार, 61.8%, 71.2 मेल की है, ठीक है, फीमेल की 51.5 की। तो अगर आपसे पूछे सबसे कम फीमेल लिटरेसी रेशियो कहां पर है तो आप बता देना भाई यहां पर है, कहां पे, ठीक है। चलो चलते हैं आगे। निम्नलिखित में से कौन सा शास्त्रीय नृत्य रूप जो है भगवान जगन्नाथ की पूजा से संबंधित है? देखो भगवान जगन्नाथ को बारे में अगर आप जानते हो तो इनको ज्यादातर कहां पर इनकी पूजा वगैरह की जाती है, दैट इज इन उड़ीसा, ठीक है। हमारा जो उड़ीसा स्टेट है वहां पर की जाती है लॉर्ड जगन्नाथ की पूजा, ठीक है। तो उड़ीसा से मिलता हुआ यहाँ पर क्या है, that is only Odissi. Odissi जो है हमारा क्लासिकल जो डांस है वो कहाँ का है, उड़ीसा का है, और वहीं पर हमारे भगवान जगन्नाथ की पूजा की जाती है। कथक वगैरह के बारे में आप जानते हो, यूपी, सत्रिया, आसाम हो गया है ना जी, है ना, लिस्ट पूरी देख लो। मोहिनीअट्टम हमारा केरला हो गया, मणिपुरी, मणिपुरी हमारा कहाँ, मणिपुर में हो गया, सत्रिया आसाम हो गया, कथकली हमारा केरला हो गया, उड़ीसी हमारा कहाँ पर उड़ीसा हो गया, कुचिपुड़ी हमारा आंध्र प्रदेश, कथक हमारा उत्तर प्रदेश एंड भरतनाट्यम हमारा तमिलनाडु में, ठीक है। मोहिनीअट्टम और कथकली ये दो याद रखना, दोनों के दोनों कहाँ पर है, तो दोनों के दोनों हमारे केरला में सेलिब्रेट किए जाते हैं, ठीक है। इनमें क्वेश्चन बन जाता है कई बार, मैचिंग वैचिंग करवा लेते हैं।
दक्षिण भारत में सैन्य अभियान शुरू करने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान कौन था भाई? ठीक है, पहला सुल्तान कौन था? तो दिल्ली सल्तनत की अगर बात करें, दिल्ली सल्तनत को स्टैब्लिश किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक साहब ने किया था, है ना। कुतुबुद्दीन ऐबक जी करते हैं स्टैब्लिश और उसके बाद जल्द ही उनकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। फिर इल्तुतमिश उनके जो दामाद थे वो चेयर पर बैठते हैं, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ों को करते हैं, ठीक है। तो जो स्लेव डायनेस्टी थी बेसिकली, देखो जब कोई भी टेरिटरी, देखो जो दिल्ली सल्तनत में रूल करने आए थे ये सारे के सारे बाहर से आए थे। कुतुबुद्दीन ऐबक की जो कैपिटल थी that was in Lahore, Lahore Qutubuddin Aibak की कैपिटल थी। आप सोचो लाहौर हमारे इंडिया में ही नहीं पड़ता था, उस, मतलब तब तो था लेकिन अभी तो नहीं है, ठीक है, और दिल्ली से तो काफी दूर है। तो पहले लाहौर, लाहौर थी, फिर इल्तुतमिश साहब आते हैं उसको शिफ्ट करके दिल्ली पे लेके आते हैं कैपिटल, ठीक है, दिल्ली पे लेके आते हैं। क्यों? ताकि जो नॉर्थ वेस्ट ऑफ इंडिया था, ठीक है, जहां पर पहले कैपिटल हुआ करती थी, वो ना बहुत ही आप कह सकते हो कॉन्फ्लिक्ट वाला एरिया था, स्ट्रेटेजिक एरिया था, जहां से हर टाइम अटैक होते रहते थे। तो उन्होंने पहले अपनी कैपिटल को दूर किया, दिल्ली में लेके गए, ताकि जो इन्वेड वगैरह हो तो पहले से तैयारी की जा सके, ठीक है, थोड़ा समय मिल सके। इस वजह से दिल्ली लेके आते हैं इल्तुतमिश। तो कई बार ये भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि किसने कैपिटल को ला-, लाहौर से दिल्ली शिफ्ट किया था, दैट वाज इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने लाहौर से कैपिटल को शिफ्ट करके दिल्ली किया था। अब जब वो दिल्ली पे रूल करना स्टार्ट करेगा इंसान, तो थोड़े दिन तो कम से कम आसपास के इलाके को कैप्चर करेगा ना, कि ना कि साउथ की तरफ बढ़ जाएगा। तो आप बोलोगे लॉजिक है बात में, भाई पहले तो वो अपने एरिया के आसपास ही अपने एरिया को मजबूत करेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखो, ठीक है, इल्तुतमिश तो हो नहीं सकता भाई, हटा दो, इल्तुतमिश तो होगा नहीं। बाकी कुछ कुछ बन सकता है, हो सकता है मोहम्मद बिन तुगलक भी हो, हो सकता है अलाउद्दीन खिलजी भी हो और गयासुद्दीन भी हो। तो देखो यहाँ पर आप बात करो तो अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आप जानते हो ना, चित्तौड़ पर अटैक किया था, रणथंभौर पर अटैक किया था और गुजरात तक ये गए थे, मालवा वगैरह क्रॉस करते हुए। तो अलाउद्दीन का जो सेनापति था मलिक काफूर, उसको इन्हों-, इन्होंने भेजा था कि भाई जाओ साउथ में जाकर पताका लहरा के आओ। तो दिल्ली जो दक्षिण भारत की तरफ कूच करने वाला पहला जो सुल्ता-, सुल्तान था दैट वाज अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, यहाँ खलजी क्यों लिखा है, दैट वाज खिलजी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, ये था। बाकी क्रोनोलॉजी में एक बार देख लो, सबसे पहले स्लेव डायनेस्टी आई थी, फिर खिलजी डायनेस्टी आई थी, तुगलक आई थी, सैयद आई थी और लोधी आई थी। सैयद डायनेस्टी के ऊपर क्वेश्चन आया था, ठीक है, यूपी पीसीएस का जो अभी आरओ आरओ का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था कि किस, मतलब इनके जो चारों चार रूलर थे उनको लाइन से दे दिया गया था, मुबारक शाह, आलमगीर शाह, खिज्र खां और एक और थे, उनका नाम एग्जैक्टली नहीं याद आ रहा है। तो सबसे पहले हमारे खिज्र खां थे, ये सबको पता है ना, खिज्र खां ने स्टैब्लिश किया था इसको। और उसके बाद आपके सबसे लास्ट में कौन आए थे, तो दैट वाज मुबारक शाह, ठीक है। तो ये इनकी क्रोनोलॉजी थी। तो ये वाला जो भी ऑप्शन टिक करा होगा जिन्होंने भी, उनका सही था, बाकी लोगों का गलत हो गया था, ठीक है। खिलजी डायनेस्टीज के बारे में थोड़ा सा देख लो, 1290 में आते जलालुद्दीन, जलालुद्दीन जो खिलजी थे उन्होंने स्टैब्लिश किया था, ठीक है। ये थोड़े से लिबरल थे दूसरे धर्म वगैरह को लेकर या हर चीज को लेकर, ठीक है। इसके चलते इन्हीं के जो दामाद थे, दामाद ही ने बेसिकली दामाद थे, ठीक है, चाचा भी बोलते थे उनको, और अलाउद्दीन खिलजी उनका नाम था। उन्होंने अपने ही जो चाचा जान, चाचा जान थे जलालुद्दीन खिलजी, उनकी हत्या कर दी थी। और फिर क्या कर, क्या कहता, अपने आप को स्टैब्लिश कर लिया था एज अ सुल्तान, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। देवगिरी वो पहली जगह थी जहां पर जो अलाउद्दीन खिलजी थे उन्होंने पहली बार मतलब अटैक कराया था साउथ में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। और ये कुछ इनकी विक्ट्री है जो आपसे पूछी जाती कई बार, जैसे पूछा जाता है कि चित्तौड़ पर अटैक कब किया था, ऐसा selection post में ऐसे क्वेश्चन बहुत बार बन जाते हैं सीधे, मतलब उनको कोई मतलब नहीं है, डेट डेट दे देंगे, बोलेंगे भाई बताओ कि रणथंभौर पर अटैक कब किया था, चित्तौड़ पर अटैक कब किया था, ठीक है। तो उनको डेट से पता नहीं क्या लगा हुआ है, उस जगह पे पूछ लेते हैं। तो चित्तौड़ पर अटैक उन्होंने 313 में किया, 303 में किया था। मालवा पे तीन सौ तेरह सौ पाँच में किया था। सबसे पहले आए थे कहाँ पर, वो देवगिरी गए थे 1296 जैसे ही रूल में आते तुरंत। उसके बाद गुजरात पे किया, फिर रणथंभौर पे 301, चित्तौड़ 303 और मालवा 1305, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा मलिक मोहम्मद जायसी जो थे उन्होंने बुक लिखी थी पद्मावत, तो ये भी थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। चलते हैं आगे। हाँ, एक चीज और रखनी है, अगर क्वेश्चन बनता है दिल्ली सल्तनत का वो कौन सा सुल्तान था जिसने अपने सैनिकों को पहली बार मतलब सबसे पहले वेतन को कैश में देना स्टार्ट किया, नगद में देना स्टार्ट किया, तो वो हमारे अलाउद्दीन खिलजी थे जिन्होंने अपनी सैनिकों को वेतन कैश में देना स्टार्ट किया। कैश में देते थे और वेतन बहुत कम देते थे। अब वेतन कम दे रहे हैं तो ऐसे में सैनिक बेचारे सर्वाइव कैसे करेंगे, तो इन्होंने ना मार्केट कंट्रोल पॉलिसी को लागू किया था। ये भी आपको पॉइंट ध्यान रखना है कि पहली बार दिल्ली सल्तनत में मार्केट को कंट्रोल करने की पॉलिसी किसने लागू की थी, तो आपको ध्यान आना चाहिए कि जो खिलजी थे अलाउद्दीन खिलजी, वो अपने सैनिकों को वेतन कैश में देते थे और बहुत कम देते थे। अब वेतन कम है तो सैनिक कैसे सर्वाइव करेंगे, तो मार्केट को कंट्रोल करते थे और कमोडिटीज जो होती थी उनके वैल्यू या उनके प्राइस जो होते थे उनको फिक्स कर दिया जाता था, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। सहायना मंडी उसको बोला जाता था, जो इंचार्ज होता था मार्केट का और देखता था कि मार्केट में कोई चोरी बाजारी तो नहीं कर रहा है, कोई काला बाजारी तो नहीं कर रहा, कोई जबरदस्ती जो कीमतें तय की गई है उसके ऊपर तो पैसे नहीं बेच रहा है। तो सहाने मंडी का ऊपर क्वेश्चन आता है कि सहाने मंडी को किसने स्टैब्लिश किया था, तो वो अलाउद्दीन खिलजी ने ही उसको स्टैब्लिश किया था। और इसका काम क्या होता था, ये मार्केट में जो प्राइस वगैरह है कमोडिटीज के उसको मेंटेन रखता था, देखता था कि कोई ज्यादा फिर तो नहीं बेच रहा है, वो सारी चीजें, ठीक है। चलते हैं आगे, छोड़ दो इसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है ट्वेंटी। देखो ये पेपर हुआ था दिसंबर में, selection post का ही है, दिसंबर 2023 में एग्जाम हुआ ये, ठीक है। क्वेश्चन देखो आप 2020 तक का पूछ लिया गया है, मतलब कि चावल के जो उत्पादन में भारत का रैंक क्या है। तो क्या मतलब 2020 तक का करंट अफेयर, तीन साल पीछे का करंट अफेयर करना होता है? नहीं भैया, नहीं करना होता है। बड़ी नॉर्मल सी चीज पूछी है उन्होंने और बहुत ही इंपॉर्टेंट, मतलब ये डेटा बार बार रिवाइज होता है। जैसे कई बार पूछ लिया जाता है मछली उत्पादन में भारत की रैंक क्या है, ठीक है। तो बड़ी बड़ी चीजें हैं उनको जिस पर सरकार ज्यादा फोकस कर रही है उसमें रैंकिंग देख लेनी होती है, ठीक है। तो अगर जैसे इनोवेशन इंडेक्स हो गया, इनोवेशन पे सरकार ज्यादा फोकस कर रही है, ठीक है, तो उस पर आप देख लो। इस तरह के क्वेश्चन को नहीं छोड़ना होता है, ठीक है। तो भारत अगर विश्व स्तर पर चावल के उत्पादन की अगर हम बात करें तो भारत जो है उसकी रैंक क्या है, सेकंड है। फर्स्ट कौन है, that is China. China Bharat में, चाइना विश्व में सबसे ज्यादा क्या करता है भैया, चावल का उत्पादन कर देता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलो दक्षिण भारत की एकमात्र प्रमुख नदियाँ कौन सी है? एकमात्र और प्रमुख नदियाँ कौन सी है जो अरब सागर में गिर, बड़ा इजी सा क्वेश्चन है भाई। अमरकंटक से कौन सी नदी निकलती है? दैट इज नर्मदा, ठीक है। नर्मदा और ताप्ती जो है मुल्तई रेंज से जो हमारी ताप्ती निकलती है, ठीक है, ये दोनों जाकर कहाँ पर गिरती है? तो अरेबियन सी में जाकर गिरती है, ठीक है। तो बाकी तो इसमें कुछ है नहीं। महानदी हमारी कहाँ से निकलती है? सिहावा जो हिल्स है वहां से निकलती है, ठीक है। कृष्णा हमारी महाबलेश्वर से हो गई, कावेरी हमारी ब्रह्मगिरी हिल्स से हो गई। ओरिजिन याद रखना, ओरिजिन पे क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। कावेरी, ब्रह्मगिरी, कृष्णा महाबलेश्वर हो गया, ठीक है। महानदी सिहावा, ठीक है। उसके अलावा चंबल जो है बैतूल डिस्ट्रिक्ट से निकलती है, मऊ, जना जनापाव पहाड़ियों से, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। कोसी आपकी भी अमरकंटक से निकलने वाली नदी है। चलो अब सातवां क्वेश्चन जो है, what is the basic requirement for an ecosystem to function and sustain. एक पारिस्थितिकी तंत्र के कार्य करने और बनाए रखने के लिए बुनियादी आवश्यकता क्या है? तो इनपुट ऑफ सोलर एनर्जी है, सॉइल स्ट्रक्चर है, ऑर्गेनिज्म है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। बड़ा ही इजी सा क्वेश्चन बनाया भाई। देखो इनमें से सारी की सारी चीजें डिपेंड करती है एनर्जी पर, तो अगर एनर्जी ही नहीं होगी तो कोई भी चीजें सर्वाइव नहीं कर सकती, इवन हम खुद सर्वाइव नहीं कर सकते। अगर सूरज को, सूरज का जो रिएक्टर है अगर आप उसको बंद कर दोगे जाकर ना, एक घंटा नहीं लगेगा हमारी पूरी की पूरी जो पृथ्वी है वो क्या हो जाएगी, एकदम बर्फ का गोला बन जाएगी, ठीक है। तो input of solar solar energy बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इकोसिस्टम के लिए, ठीक है, ये ध्यान रखना। और गेस करने वाला क्वेश्चन नहीं है, लॉजिक से इसको सॉल्व किया जा सकता था, ठीक है। तो यहाँ सेवन का वन आंसर हो जाएगा। चलो निम्नलिखित में से किस वर्ष में थॉमस कप का पहला संस्करण, देखो कप जो इंटरनेट मतलब अलग अलग कप होते हैं ना, आप कह सकते हो ट्रॉफी वगैरह होती है, उनसे और उनसे रिलेटेड स्पोर्ट्स पे क्वेश्चन आते रहते हैं कि कौन, कई बार ये पूछा जाता है कि ये वाला जो कप है ये किस गेम से संबंधित है, कई बार ये पूछ लिया जाता है कि ये पहली बार कब हुआ था, जैसे ओलंपिक पहली बार कब हुए थे, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुए हैं, ठीक है, तो वो ध्यान रखना। और अभी इसमें तो मैं आपको सारे कप लगभग जितने इंपॉर्टेंट वाले कप्स हैं वो सारे बता दूंगा, उनके स्पोर्ट्स बता दूंगा, ठीक है। ईयर आप सेलेक्ट करके उसके आगे खुद लिख लेना, ठीक है। चलो थॉमस कप की अगर हम बात करें तो ये 1949-50 में इसको स्टार्ट किया गया था, उन्नीस सौ उनचास में पहली बार इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर देखो लाइन से दे रखा है, जैसे क्रिकेट की अगर हम बात करते हैं तो क्रिकेट में एसेज होता है, ICC world cup, Ranji, Vijay Hazare, Syed Mushtaq, ठीक है, ये सारी चीजें होती हैं। फुटबॉल के इंपॉर्टेंट होते हैं, फुटबॉल के हो गए, बैडमिंटन के हो गए, ठीक है, ये पूछते हैं। एजार कप बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, एजार कप ssc में बहुत बार पूछा गया है, सो प्लीज इसको रिवाइज कर लेना। एजार कप जो है ये किससे संबंधित है? पोलो से संबंधित है। बैडमिंटन से एक तो ऊबर कप हो गया, थॉमस कप हो गया जिसको अभी हम लोगों ने देखा, ठीक है। ऊबर और थॉमस ये दोनों किससे संबंधित है? बैडमिंटन से। फुटबॉल से डूरंड हो गया आपका, ठीक है, और संतोष ट्रॉफी कई बार ये पूछा गया है, संतोष ट्रॉफी लोग लगा के आते हैं क्रिकेट पे, जबकि ये है फुटबॉल पे, ठीक है। संतोष ट्रॉफी किससे रिलेटेड है? फुटबॉल से रिलेटेड है, ठीक है। टेबल टेनिस से आपका स्वेटलिंग जो है कप वो संबंधित है, ठीक है। उसके अलावा नायडू ट्रॉफी, ठीक है, नायडू ट्रॉफी आपकी चेस से संबंधित है। उसके अलावा ध्यानचंद ट्रॉफी देखो ध्यानचंद तो सभी मतलब ये तो गैस करने वाला भी नहीं है, ध्यानचंद भाई हॉकी के जादूगर थे तो हॉकी से ही संबंधित है, ठीक है। विंबलडन सबको पता है, ठीक है, कहाँ पर है, टेनिस से संबंधित है ना। गोल्फ का वॉकर कप, वॉकर कप पर बहुत बार, एक बार मैंने जब एग्जाम दिया था तो वहां पर वॉकर कप पे क्वेश्चन आया हुआ था। वॉकर कप किससे संबंधित है, गोल्फ से संबंधित है। बोट रेसिंग से संबंधित जो है ट्रॉफी वो है नेहरू ट्रॉफी, कहां पर आयोजित की जाती है, तो जो वेम्बनाड लेक केरला की है वहां पर इसको आयोजित किया जाता है। चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर नाइन, रानी जो गैडिनलियू थी वो एसोसिएटेड थी किस किस मूवमेंट से? देखो हिस्ट्री में मूवमेंट्स जो हैं सोशल, ठीक है, पॉलिटिकल, ठीक है, ट्राइबल, ठीक है, और पीजेंट, ये जितने भी रिवॉल्ट हैं भाई इनको याद कर लो और उनके उनसे संबंधित जो फेमस पर्सनैलिटीज थी उनको याद कर लो, ठीक है। तो बेसिकली अगर रानी जो हमारी गाइडलियू थी वो कौन से हरेका मूवमेंट से वो संबंधित थी, ठीक है। चलते हैं आगे, बाकी इसको भी मैं करवा दूंगा, ठीक है। अगर आपको सब्जेक्ट वाइज करने हैं एमसीक्यूज तो कमेंट करना। देखो जो भी सजेशन है आपकी, ठीक है, अगर कोई भी सजेशन है या कोई भी क्रिटिसिज्म है तो कमेंट बॉक्स में लिखो, सही करने की कोशिश की जाएगी या फिर देखा जाएगा क्या किया जा सकता है, लेकिन आपका वहां पर लिखना जरूरी है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। जनवरी 2022 में यूनियन कैबिनेट था, उसमें प्रधानमंत्री साहब ने उसको चेयर किया था, उन्होंने अप्रूव किया है कि मतलब एक्सटेंशन किया है टेन्योर का किसके, नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मचारी। ये क्वेश्चन आया हुआ था जो selection post अभी आपका दिसंबर में हुआ था, ठीक है, दिसंबर में जो पेपर हुआ था 2023, वहां पर ये क्वेश्चन आया था। और ये देखो मार्च 2022 का है, मतलब डेढ़ साल पीछे जाकर, बाप रे बाप। तो क्या हम ऐसे तैयार करेंगे डेढ़ साल पीछे का भी? भैया मत करो, इतना पीछे नहीं भागना होता है। एक देखो कुछ लोग अभी से तैयारी स्टार्ट किए होंगे छह महीने से, कुछ लोग दो साल पहले से भी कर रहे होंगे। तो जिन्होंने दो साल पहले से कर रहे हैं, अगर उनका नोट्स वोट्स बना है तो, तो अच्छी बात है, या किसी एक ही सोर्स से बार बार रिवाइज किया है तो अच्छी बात है, तो वो उनके लिए है। ऐसे क्वेश्चन में करना क्या, क्या कर सकते हो, इसमें तुक्का मार सकते हो क्या? देखो लॉजिक अगर है आपके पास तो आप मार सकते हो, ठीक है। कैसे? आप कितने भी बॉडीज उठा कर देख लो, कितने भी कमीशंस उठा के देखो, कितने भी कमीशंस जो क्या है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन नहीं है, मतलब संविधान के द्वारा गठित कमीशन नहीं है, जैसे फाइनेंस कमीशन नहीं है, ठीक है, मतलब फाइनेंस कमीशन संविधान से गठित है, उसको हटा दो। उसके अलावा लॉ कमीशन हो गया जो संविधान में जिसका जिक्र नहीं है, ठीक है, लॉ कमीशन हो गया, ठीक है। उसके अलावा जितने भी ऐसे जो संविधान में लिखित नहीं है, उनका आप टेन्योर देखोगे ना, उनका टेन्योर और उनके जो चेयरमैन होते हैं उनका टेन्योर आपको नजर आएगा वो सिर्फ और सिर्फ तीन साल तक होता है। जबकि जो कॉन्स्टिट्यूशनल होंगे वहां पर आपको या तो छह साल नजर आएगा या पांच साल नजर आएगा, ठीक है, ज्यादातर जगह पर छह साल नजर आता है। तो यहाँ पर आप कितने साल के लिए बढ़ाया होगा, तो गैस कर देता मैं होता तो मैं तुक्का मारता तीन पे। क्यों? क्योंकि ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी तो है नहीं, ठीक है, और जितनी भी ऐसी बॉडीज उन सबका कार्यकाल तीन साल तक का ही होता है, तो यहाँ पर भी तीन साल तक बढ़ाया गया होगा, तो ये इसका वैसे करेक्ट ही आंसर है, ठीक है। तो ये भी कई बार ऐसे भी आप गैस मार सकते हो, लेकिन हाँ लॉजिक होना चाहिए उसके पीछे, ठीक है। चलते हैं आगे, To which state of India did Fatima Beevi, देखो इन पर क्वेश्चन आया था बहुत बार, तो ये पूछा गया ना कि सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जस्टिस कौन थी, चीफ जस्टिस वगैरह ऐसे। तो आपको पता है सुप्रीम कोर्ट की जो जस्टिस थी हमारी फर्स्ट वुमेन सुप्रीम कोर्ट, अ, जज जो थी वो कौन थी, फातिमा बीवी थी, ठीक है। के, ये सा-, कहाँ से संबंधित थी फिलहाल तो ये क्वेश्चन है, केरला से। इनकी डेथ हुई थी, ठीक है, इनकी जो फातिमा बीवी जो थी इनकी डेथ हुई थी 23 नवंबर 2023 को, ठीक है, 23 नवंबर 2023 को, और दिसंबर में पेपर हुआ है, तो एक महीने पहले का अगर करंट अफेयर पूछा है तो क्या गलत है। लेकिन हाँ, हम क्या ये याद करते हैं क्या केरल से संबंधित थी, कहाँ से? नहीं करते हैं, अब कर लेना, कई बार ऐसे क्वेश्चन बनते हैं ना। तो ये कहाँ से संबंधित थी, केरल से संबंधित थी, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट की हमारी न्यायाधीश कितने, कौन से टेन्योर में रही थी, शायद ये भी पूछ लिया जाए तो लिख लो भाई, 1989 से 1992 तक ये जो है सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने जज की भूमिका निभाई थी, ठीक है, 1989 से 1992 तक, ठीक है। चलते हैं आगे। Ratikanta Mohapatra an awardee of the Sangeet Natak Akademi award is known. देखो महापात्रा जो ये है, ठीक है, ये किस लिए फेमस है भाई, किस क्लासिकल डांस के लिए, उड़ीसी क्लासिकल डांस के लिए फेमस है। महापात्रा जो है ये ज्यादातर उड़ीसा वगैरह में से बिलोंग करती है कम्युनिटी, तो ये उड़ीसा से संबंधित पर्सनैलिटी है। किस वजह से देखो न्यूज में थी ये, संग-, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला था, तो इतनी बड़ी चीज मिली थी। अगर आप करंट अफेयर पढ़ रहे हो तो एक लाइन में ये तो पूरा पढ़ते ही हो ना। हाल ही में उड़ीसी नृत्य की नृत्यांगना जो है सुमित्रा सॉरी रतिकांत महापात्रा जी को क्या मिला है, अ, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला है। तो आप वहीं पर याद हो जाएगा आपको कि उड़ीसा से सम-, उड़ीसी से संबंधित थी, ठीक है। चलते हैं आगे। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता दर क्या है, अभी बताया था ना, कितना था भैया बताओ, 88 था या 82 था, तो दैट वाज 82.14%। और ये दो क्वेश्चन एक ही एग्जाम में आए थे, सोचो लिटरेसी रेट पे ही आए थे और दोनों selection post में आए हुए थे, ठीक है। तेईस दिसंबर, दिसंबर 2023 का जो एग्जाम हुआ था उसमें। Which of the following article of the Constitution of India defines that the fundamental duties are only meant for the Indian citizen and not for foreigners? अब इसमें कौन सा आर्टिकल ऐसा कहता है, तो इससे फंडामेंटल ड्यूटी से संबंधित आर्टिकल ही एक है, that was, that is only 51A। तो जाहिर सी बात है क्वेश्चन ये बन सकता है कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू इसको जोड़ा गया था, दैट वाज बयालीसवां 42 नंबर का जो अमेंडमेंट था उसके थ्रू इसको जोड़ा गया था ना हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज को। ये आपको पता है भाई, है ना, अ, ये केवल भारतीय लोगों के लिए है। बयालीसवां संविधान संशोधन के थ्रू इसको जोड़ा गया था। किस कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था, दैट वाज स्वर्ण सिंह कमेटी। कौन सी कमेटी भाई, तो स्वर्ण सिंह कमेटी ने इसको क्या किया था भैया, रिकमेंड किया था, स्वर्ण सिंह समिति ने, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलते हैं आगे।
उस उपकरण का नाम बताइए जिसके उपयोग मौसम विज्ञानियों द्वारा एक सपाट सतह का घटना के गोलार्ध, पता नहीं क्या लिखा है। अच्छा, सोलर आ, क्या नापते हैं? सोलर रेडिएशन को। देखो हाइग्रोमीटर के, हाइग्रोमीटर से क्या नापा जाता है? That we measure humidity with the help of hygrometer. Humidity यानी आर्द्रता का मापन किया जाता है हाइग्रोमीटर के थ्रू, ठीक है। ये इंस्ट्रूमेंट पर साइंस से क्वेश्चन आते हैं, साइंस से बहुत ज्यादा टेक्निकल क्वेश्चन नहीं आते, इजी क्वेश्चन आते हैं, बट हम ना ध्यान देते नहीं, इस वजह से गड़बड़ हो जाती है, ठीक है। तो साइंस से क्वेश्चन आया, जैसे हाइग्रोमीटर जो है वो क्या मेजरमेंट करता है, तो वो मेजर करता है ह्यूमिडिटी को, ठीक है। बैरोमीटर आपको पता ही है, सॉरी, बैरोमीटर का क्या काम है? बैरोमीटर मेजर करता है भाई आपका जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, ठीक है, एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर होता है उसको मेजर करता है। अभी आर ओ आर ओ के एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो पहाड़ों पर, मतलब ऊंचाई के साथ जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता, होता है वो बढ़ता जाता है। असर्शन रीजनिंग में क्वेश्चन था, असर्शन दे रखा था कि ऊंचाई पे जाने पर जो वाटर हो, जो वाटर होता है उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। और दूसरा दे रखा था कि भाई ऊंचाई पे जाने पर आपका जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो बढ़ जाता है। तो ऊंचाई पे जाने पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ता है या घटता है? घट जाता है भाई, है ना, बढ़ता थोड़ी ना है, घट जाता है, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। बैरोमीटर क्या करता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करता है, ठीक है। एनिमोमीटर विंड स्पीड वगैरह को मापने के लिए काम होता है। तो बचा क्या? पायरेनोमीटर। पायरेनोमीटर क्या करता है? सोलर रेडिएशन को क्या करता है? मा, मा, मापता वगैरह है, ठीक है। चलते हैं आगे। बांग्लादेश के नए, देखो पंद्रह क्वेश्चन उधर हो गए, ठीक है, ये ध्यान रखना है भाई। बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया? तो बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में हाल ही में अभी उनका चुनाव हुआ था, कौन थे? मोहम्मद शहाबुद्दीन। बांग्लादेश हमारा सबसे बड़ा कंट्री है जिसके साथ हमारी सबसे ज्यादा बाउंड्री शेयर होती है, that is near around four thousand nine, four thousand ninety six kilometre near around, चार हजार से ज्यादा किलोमीटर की बाउंड्री हम बांग्लादेश के साथ शेयर करते हैं। कौन कौन से स्टेट लगते हैं सबसे ज्यादा दिक्कत होती है? मान लो अगर ये आपका बांग्लादेश है, ठीक है, तो इसके इस तरह पड़ेगा आपका वेस्ट बंगाल, ठीक है, यहाँ तक पूरा वेस्ट बंगाल हो गया। फिर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है आसाम, क्या मिलता है? आसाम, ठीक है। यहाँ पर आपका मेघालय भी मिलता है, यहाँ पर छोटा सा क्या मिलता है? मेघालय, ठीक है, मेघालय से भी इसकी क्या लगती है? बाउंड्री शेयर होती है। यहाँ पर आपका मिजोरम, मिजोरम के साथ ये क्या करता है? अपनी बाउंड्री शेयर करता है। और यहाँ पर पड़ता है त्रिपुरा, त्रिपुरा के साथ भी जो बांग्लादेश है वो बाउंड्री शेयर करता है। तो कितने राज्य हो गए? एक, दो, तीन, चार और पांच, पांच राज्य हैं जिनसे हमारा जो बांग्लादेश है वो बाउंड्री शेयर करता है। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। Which of the following diseases, diseases cannot be cured by antibiotics? कौन सी डिसीज जो है एंटीबायोटिक से क्योर नहीं की जा सकती है? That is leprosy, tetanus, measles, cholera, कौन सी है? तो देखो मिजल्स, एमएमआर जो होती है, मिजल, मम्प्स एंड रुबेला, ये तीन जो डिसीज होती है ये होती है वायरस के थ्रू, ठीक है, मतलब वायरस से इनका ओरिजिनेशन होता है, वायरस से फैलने वाली बीमारियां हैं। कौन कौन सी? M M R, measles, mumps and rubella, ठीक है। मम्स होती है एक तरीके की बीमारी जिसमें गल, जो ये यहाँ पर एक ये नाम नहीं याद आ रहा है कौन सी ग्लैंड होती है, फूल जाती है। इधर एक ग्लैंड होती है जो एकदम क्या हो जाती है, ये से कुछ नाम है उसका, एक दिमाग में नहीं आ रहा एकदम, तो वो क्या करती है, फूल जाती है, बहुत ही ज़्यादा फूल जाती है। और इंसान ना अगर किसी को मम्स हो गया है तो वो खाने में, मुंह चलाने में इतना दर्द होता है कि वो कुछ ना तो वो बात कर सकता है ना खाना खा सकता है। बड़ी खतरनाक मतलब स्टेज होती है, ठीक है। <laughs> तो बेकार सी बीमारी है बहुत ज़्यादा। मिजल, मम्स और रुबेला होनी, होती जो है वो वायरस से होने वाली है, जब, जबकि बाकी जो बच रही है लिप्रोसी, टिटनेस, कॉलरा, ये सब क्या है, ये भैया एंटीबायोटिक यानी बैक्टीरिया से सही हो सकती है, एंटीबायोटिक से, सॉरी बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है, एंटीबायोटिक से क्योर की जा सकती है, ठीक है। तो कुछ बीमारियां नाम याद कर लो और उनके बैक्टीरिया याद कर लो। जैसे हैजा जो कॉलरा होता है, ठीक है, वो किससे फैलता है, विब्रियो कॉलरी से फैलने वाली बीमारी है हैजा। प्लेग की अगर हम बात करते हैं तो पास्चुरा, पास्चुरेला पेस्टिस जो है वो प्लेग को फैलाता है, ठीक है, बैक्टीरिया एक टाइप का। लेप्रोसी माइकोबैक्टीरियम माइकोबैक्टीरियम लेप्री जो है वो लेप्रोसी को फैलाता है। टीबी की अगर हम बात कर ले, ठीक है, तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस उसको फैलाता है, ठीक है। निमोनिया को कौन फैलाता है, तो भाई निमोनिया का आपको सबको जो है वो कौन है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी, ठीक है, ये थोड़ा सा नीचे हो गया शायद, ठीक है। निमोनिया का स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। टाइफाइड का इजी है, साल्मोनेला टाइफाई टाइफी होता है। डिप्थीरिया का कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरी हो गया, ठीक है। गोनेरिया, ये सेक्सुअल मतलब सेक्सुअल इंटरकोर्स करते समय भी फैलती है। अगर किसी को गोनेरिया से संबंध मतलब गोनेरिया किसी को हो रखा है और आप उसके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स स्थापित करते हो तो ये डिसीज फैल सकती है, ठीक है, ये थोड़ी खराब सी डिसीज है। निसेरिया गोनोरी से होता है। बाकी सिफिलिस, सिफिलिस होता है हमारा ट्रेपोनिमा पैलिडम से, ठीक है। चलते हैं आगे, एक सेकंड, बहुत सारे क्वेश्चन निकल गए। थोड़ा सा ये हिंदी में ही है भाई। एक तरफ दे रखा गया है अलग अलग यूनिट्स दे रखी गई है और उनकी मतलब एक तरफ अलग अलग वेक्टर्स दे रखे गए और उनकी यूनिट दे रखी गई है, भाई बताओ आप, ठीक है। चलो सबसे पहले हम बात करते हैं, देखो बल यानी फोर्स, फोर्स का तो सभी को पता है, दैट इज न्यूटन, तो न्यूटन तो यहाँ पर है, ठीक है। अप्लाइड वर्क, जो वर्क होती है उसकी क्या होती है, तो वर्क की भाई जूल होती है। इंपल्स की क्या होती है, न्यूटन सेकंड होती है। और जो एसिलरेशन होता है, त्वरण जिसे हम कहते हैं, उसकी क्या होती है, मीटर पर सेकंड। अब मैचिंग आप आराम से बाद में करते रहना, ठीक है, ये हो गया। चलो M S DOS, M S DOS को पहली बात तो किसने बनाया था, आपको ये बताना होगा कि एम एस डॉस को किसने बनाया था, किस कंपनी ने बनाया था, कब बनाया था, वो तो यहाँ पर आपके सामने ही है, ठीक है। एक सेकेंड, देखो इसको जो बनाया था, इसको बनाया था टिम पैटरसन ने, ठीक है। इसको किसने बनाया था, टिम पैटरसन ने बनाया था, टिम पैटरसन ने, माइक्रोसॉफ्ट पैटरसन, ठीक है। एम एस डॉस से आप समझ सकते हो कि ये माइक्रोसॉफ्ट से संबंधित है। 1981 में बनाया था टिम पैटरसन ने, ठीक है। एम एस डॉस टिम पैटरसन ने 1981 में बनाया था और ये माइक्रोसॉफ्ट के अंतर्गत आता था, ठीक है। चलो, भारत में कार्बन ट्रेडिंग, जो कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग है वो उसका क्या एम है, ठीक है। हिंदी वाले भाई देख लो, इंग्लिश वाले भी देख लो। तो बेसिकली जो न्यू, जो हमारी रीन्यूएबल एनर्जी होती है उसके वो जो यूज है उसको बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। दैट इज वन ओनली, ठीक है। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। कंप्यूटर का एक क्वेश्चन है, which layer is found between physical and network layer. Physical और नेटवर्क लेयर को कनेक्ट करने वाली लेयर कौन सी है, इस तरह से भी पूछा जा सकता है। तो वो है हमारी data link layer. Ashwini sir वैसे ये सारी चीजें ज्यादा बेहतर समझा सकते हैं आपको, ठीक है, तो उनसे अपना पूछ लेना भाई। यहाँ पर डेटा लिंक लेयर का काम क्या होता है, तो डेटा लिंक लेयर क्या करती है, स्टैब्लिश करती है या फिर टर्मिनेट करती है कनेक्शन, कौन किसके किसके बीच में, तो जो टू फिजिकली कनेक्टेड नोड्स होते हैं नेटवर्क पर, उनके उनके बीच में या तो उसके कनेक्शन को स्टैब्लिश करती है या फिर ब्रेक करती है, ठीक है। तो डेटा लिंक लेयर इसका करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं आगे। Which of the following laser varieties is used in laser printer? Laser printer में कौन सी लेजर का यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेमीकंडक्टर लेजर का यूज किया जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। चलो, वर्ल्ड वाइड वेब, ये क्वेश्चन आया हुआ था। वर्ल्ड वाइड वेब जो है उसकी स्थापना, मतलब उसको किसने बनाया था, आविष्कारक कौन है भाई। तो पहली बात तो कब आया था, क्योंकि अभी आपने देखा एम एस डॉस का ईयर पूछा गया है, तो हो सकता है वर्ल्ड वाइड वेब का भी पूछ लें, क्योंकि टिम बर्नर्स ली ने बनाया है, ये तो सबको याद है। कब बनाया है ये इंसान भूल जाता है, ठीक है। तो ये बनाया है 1989 में, ठीक है। एम एस डॉस कब बनाया गया था, 1981 में हमारा एम एस डॉस बनाया गया था। किसने बनाया था, तो अभी मैंने आपको बताया था टिम पैटरसन ने। किसने बनाया था, टिम पैटरसन ने, है ना, टिम पैटरसन ने। और जो हमारा डब्ल्यू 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 है यानी वर्ल्ड वाइड वेब, उसे किसने बनाया था, टिम बर्नर्स ली ने बनाया था, ठीक है जी। चलते हैं अगले प्रश्न पे। ये आज का लास्ट प्रश्न है जिसे आप खुद आंसर करोगे। नैसकॉम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राजेश नाम्बियार, अनंत माहेश्वरी, कृष्णन रामानुजन या कृष्णा सोबती। इसमें से जो भी आपको लगता है आप आंसर करो। बाकी क्या ऐड करना है क्या नहीं करना आप सजेशन दे सकते हो। तो फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही है, ठीक है। वीडियो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब ये सीरीज यहाँ से चालू हुई है। आपको जो भी चाहिए, जिस भी तरह से आपको अब तैयारी आगे बढ़ानी है, आपको लगता है सर इस तरह की वीडियो बना दो, इस चीज पे वीडियो बना दो, आप कमेंट बॉक्स में डालो। तीन चार बच्चे भी अगर बोल देंगे ना कि सर इस टॉपिक पे वीडियो बना दो दस पंद्रह बीस पच्चीस मिनट की, मैं उसको डिटेल से बना दूंगा, ठीक है। बट आपका पार्टिसिपेशन वहां पर जरूरी है, ठीक है। तो ठीक है, थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो पे। और अगर कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ जरूर से जरूर लिखना, ठीक है। So thank you, thank you all.